हलो फ्रेंट्स गुड बॉर्निंग मैं हो एमजे और आज है संडे और यह है अपनी संडे अपडेट की वीडियो फ्रेंट्स जैसे कि अभी आप देख रहे हैं यह हमारा भोगन वेली का प्लांट है लास्ट भोगन वेली की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि इसके लीव थोड़े जुक नहीं जाएंगे तब तक मैं इसके अंदर वाटरिंग नहीं करूंगा तब ही मैं वाटरिंग बहुत ही अच्छी तरह कर लूंगा जब इसके लीव जुके होंगे तब मैं इसके अंदर बहुत ही अच्छी तरह वाटरिंग कर लूंगा और पानी पॉ इक यूज करिए लेकिन टिकों प्लांट के लीव एक दम से जुक नहीं जाएंगे आपको सिर्फ मिट्टी चेक करनी है दो दिन के बाद आप पानी दीजिए अगर आपके ग्रो बैग में ग्रो किया हो तो अल्मोस्ट दो तिन दिन के बाद ही पानी दीजिए क्योंकि इसके इनकी ग्रोध भी हो रही है और दिखने में भी अच्छे कासे ग्रीन है यह देखिए फ्रेंड्स यहां पर आपको यह वाइट कलर का कुछ छीटे आपको दिख रहे हैं यह एक्चुली मैंने फंगी साइड का स्प्रे किया है सभी पौधों पे मैं मंतली एक बार या तो 20- एक बार मैं अपने सारे पौध के उपर फंगी साइड का अप्लिकेशन कर देता हूँ बैविस्टीन फंगी साइड अब भी मैं फंगी साइड का अप्लिकेशन करता हूँ वह हफते में किसी भी टाइप का केमिकल पेस्टिसाइड का अप्लिकेशन नहीं करता तो एक विक म इसके उपर प्रडिवार्ड ही रहता है जब से मैंने यह यह प्लान को ग्रो किया है उसके बाद यह continuous मुझे flowers दे रहे है तो कनेर तो अभी बहुत ही अच्छे grow हो रहे है और ये हमारे gardenia है एक्चुली ये जो देख रहे है friends ये paint लगा हुआ है कल में painting का काम कर रहा था मेरे pot को तो वो काम बहुत ही दिक्कत वाला काम है friends बहुत ही easy काम नहीं है लेकिन फिर भी मैं आपको easy technique बताऊंगा actually मैं paint लेके आया था लेकिन ये जो color है ये pot का तो मुझे color थोड़ा सही नहीं लग रहा है अगर आपको लग रहा है तो please मुझे comment box में बोलिए कि ये जो color है वो सही है नहीं तो मैं दूसरा एक थोड़ा light color लेके आजाओंगा थोड़ा reddish type का ये color में इसलिए लाया था क्योंकि मैं अपने pot को थोड़ा brown color देना चाहता था लेकिन लगाने के बाद मुझे थोड़ा सा इसके अंदर doubtful लग रहा है थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है लेकिन फिर भी अगर आपको ये color सही लग रहा हो मैं अभी थोड़ा confused हो गया हूँ अगर आपको ये color सही लग रहा हो तो प्लीज आप मुझे comment box में comment करिए कि ये सही है या नहीं अगर ये color सही होगा तो बाद में मैं अपने सारे pot के उपर यही color लगा दूँगा तो मैंने कुछ ये देखिए यहाँ पे भी मैंने color किया है almost 10 गंबले मैंने color कर दिये है तो ये जो 10 गंबले मुझे एक लीटर यानि की Asian paint का एक लीटर color मुझे लगा है तो उसके उपर totally एक वीडियो में upload करूँगा लेकिन color selection का आप मुझे थोड़ा help करिए अगर ये color सही हो तो बाद में इसमें का ही color लाऊंगा अगर दूसरा कोई color लाना हो तो प्लीज आप मुझे suggest करिए तो चलिए आगे ये हमारे लैंटेना के plant है बहुत ही अच्छे ग्रो हो रहा है बहुत ही सुन्दर flowers इसके उपर लग रहे है ये yellow है और इसके उपर yellow, orange और red color के होते है ये भी yellow, orange और red है और वहाँ पे जो लैंटेना है उसके उपर purple color के छोटे-छोटे flowers होते है तो बहुत सारे अच्छे flowering अभी लैंटेना मेरे या कर रहे है और जैसे की rose के plants है rose के plants तो अच्छी खासी growth मेरे या करी रहे है आप सभी जानते है ये gladiator rose के उपर अभी बीच में बहुत सारे birds निकले हुए थे लेकिन अभी ये plant अपनी growth कर रहा है तो मैं इसके उपर new branches देख रहा हूँ कि सही निकल रही है कि नहीं ये देखिए ये पूरी एक new branch निकली हुए है जो healthy है और यहाँ पे भी देखिए friends यहाँ से भी सारी new shoots निकल रही है तो gladiator rose का plant भी अच्छा खासा grow हो रहा है कश्मीरी rose भी अच्छे खासे grow हो रही है miniature rose भी अच्छे खासे grow हो रहे है सारे plants के उपर flowering birds धीरे धीरे करके निकल रहे है और ये अपने इसाब से अपनी growth करते रहते तो rose plant में तो कोई भी दिक्कत नहीं है ये हमारे bogan valley है वो भी अच्छे grow हो रहे है और ये हमारे coxcomb के plant है friends देखिए कितना खूपसूरत flower है इसका तो ये जो यहाँ पे आप देख रहे हैं friends ब्लैक कलर का आप देख रहे हैं अगर आपको दिख रहा हो तो ये ब्लैक कलर के इसके seeds होते हैं तो ये seeds हवा से जरीए या तो बीज के जरीए इधर उधर दूसरे गंबले में चले जाते हैं और वहां से ये plant अपने आप ही grow हो जाता है अगर आपको इसके seeds भी collect करने तो बहुत ही easy चीज है जैसे कि आप देख रहे हैं ये flower को हमें cut कर लेना है cut करने के बाद अगर आप flower के ऊपर कुछ उसको थोड़ा हाथ उसके ऊपर लगाएंगे तो आपके हाथ में इसके seeds आ जाएंगे तो बहुत ही easy going plant है और आपके garden में एक बर लग जाएगा ये plant तो बाद में आपको उखार के फेकना पड़ाएगा इतनी quantity इसकी बढ़ जाएगी और दिखने में भी बहुत ही सुन्दर लगता है अगर आप ये plant को बंच में रखेंगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा और ये हमारे एडेनियम है एडेनियम भी अच्छी खासी growth कर रहा है ये हमारा spider लिली है इसके ओपर तीन flowers अभी निकले हुए है तो ये भी धीरे धीरे growth कर रहा है हमारे मदू मालती है friends मदू मालती के उपर growth अच्छी खासी हो रही है अभी flowering इसने start नहीं की है ये देखिए यहां से वो आगे वड़ रहा है तो धीरे धीरे करके ये थोड़ा लंबा हो जाएगा उसके बाद इसकी growth भी इसके ओपर flowers भ अब यह जे new shoots है वो थोड़े लंबे होंगे उसके बाद इसके ओपर flowerings भी आना start हो जाएंगे तो इसके ओपर separate में एक वीडियो बनाओंगा के winter season में हमें किसी साब से हर्शिंगार के plant की care करनी है क्योंकि बहुत सारे मेरे viewers हर्शिंगार से related मुझे comments पूछते रहते हैं तो मुझे लगा कि एक वीडियो इसकी बनती है और अलमंडा भी अच्छे खासे grow हो रहे है ये देखिए उपर से ये अभी बेल और उपर जाएगी इसकी और यहां से भी ये बेल लटक रही है यानि कि ultimately वो उपर ही जाएगी मैं इसको उपर ही direction दूगा जबकि ये जो बेल है वो सीधी में जाने दूँगा तो यही सबसे थुड़ी adjustment करता हूँ ये हमारे railway creeper का plant है friends बहुत सारे मेरे viewers ये पूछ रहे हैं कि ये purple color का flowers कौन से है तो इसे railway creeper बोल करेंगे तो बाद में ये जो plant है वो आपके बहुत ही अच्छी flowering करेगा ये मेरे सारे crotons है अब almost इसके उपर 50 to 70% जितने white flies अभी खतम हो गया है मैं आपको दिखा देता हूँ white flies की dead bodies तो ये तो देख रहे है friends ये crotons इसके उपर white flies का attack बहुत सारा हो रहा था और इसकी म बिट्टी के ऊपर अगर आपको ये दिख रहे है white color के ये ये देखिए ये सारे white color के flies है जो मर के पड़े हुए है तो नीम पेस्टिसाइड और रोगोर पेस्टिसाइड अल्टरनेटली मैं अपने plant के leaves के उपर स्प्रे करता रहता हूँ जिसकी वज़े दीरे दीरे करके ये मरने लग जाते है और आपकी plant की soil के उपर आपको दिख जाएंगे देखिए तो सारे इसकी dead bodies पड़ी हुई है ये देखिए इसके अंदर भी dead bodies पड़ी हुई है इसकी तो धीरे धीरे करके वो तो decompose हो जाएंगे उसका tension नहीं लेना है लेकिन हमें pesticide के application उसके पीछे क देख सकते हैं अभी recently मैंने वो वीडियो अप्लोड की है और rubber plant को देख लेते हैं बहुत ही बड़ी आग्रू हो रहे है देखिए फ्रेंड्स जो rubber plant यहां से बंदरों ने कट कर दिया था उसके पीछे इसने नई branches develop कर ली है एक दो और तीन ब्रांच इसकी develop हो गई है और च प्लांट है तो अनार का प्लांट ठीक ता ग्रो हो रहा है कोई special नहीं है इसमें तो एक यहां पे फ्रूट रेडी हो रहा है यहां पे फ्रूट रेडी हो रहा है और यहां पे फ्लावरिंग और फ्रूट रेडी हो रहे हैं और यहां पे देखिए प्रेंट छोटे छोटे fruits ready हो रहे हैं तो इसके उपर fruits और flowers तो ready हो जाते हैं लेकिन गिलेरिया इसको खराब कर देती है तो ये plant तो अपना काम करता है लेकिन गिलेरिया भी अपना काम करती है और ये हमारे yellow tickoma है इसके उपर flowering जाना start हो गए है ये देखिए ये flowering की एक श्टिक निकली हुई है बहुत ही जल्द इसके उपर yellow color के बहुत ही सुन्दर flowers देखने को आपको मिल जाएंगे तो तब भी मैं आपको sunday update की वीडियो में आपको दिखा दूँगा ये हमारे टगर के प्लांट है अभी ठीक ठाग ग्रो हो रहा है क्योंकि इसके उपर yellow leaves होके इसके बहुत सारे leaves जड़ी गए क्योंकि जैसे ही climate में changes आते है तो कुछ summer plants अपने leaves गिरा देता है तो ये भी एक summer plant है इसको घरम climate बहुत ही अच्छा लगता है तो रात के टाइम जब ठंड पड़ती है तो इसके leaves धीरे-धीरे करके yellow हो जाते और गीर जाते तो इसमें घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है विंकास ने फ्लावरिंग की है यह रेखिए बहुत ही बढ़िया अभी ग्रो हो रहे है रिसेंटली हमने विंकास के ऊपर में वीडियो बनाई थी तो बहुत सारे लोगों ने मुझे बहुत अच्छी कॉमेंट्स दी है विंकास से रिलेडिन तो विंकास तो फ्रेंड्स ब प्लावर्णि आप इसको बंच में रखिए कभी भी सिंगल प्लांटना अरץ को जितना हो सके उतना बंच में रखिए अगर यह बंच में रहेंगे तो इसके ऊपर बंच में आपको फ्लावर देखने को मिलेंगे और आपके garden का look भी बहुत ही अच्छा देंगे तो ये हमारे winkas भी अच्छे grow हो रहे हैं और यहाँ पर हमारे marigolds के ओपर धेर सारे flowers लगे हुए हैं ये देखिए बहुत सारे flowers इसके ओपर लगे हुए हैं तो marigolds अभी winter season में बहुत ही अच्छे खुश नजर आ रहे हैं और अच्छी enjoy कर रहे है winters को और winters को enjoy ठीक से नहीं कर पाते हैं ये मेरे hibiscus okay condition में normal है ज्यादा मैं ये नहीं बोलूँगा बहुत ही अच्छी है normal conditions है कुछ pest इसके ओपर लगे हैं कुछ pest लग जाते हैं तो plant थोड़े stress में रहते हैं और वैसे भी winter season स्टार्ट होगी तो winter season में भी ये plant को थोड़ी डिक्कत होगी जैसे ही ठंडिया ज्यादा गिरेगी तो इसके leaves थोड़ी yellow होना स्टार्ट हो जाएंगे तो ये कुछ problem होगी लेकिन जैसे ही January February का महिना स्टार्ट होगा उसके बाद ये plant भी हमारे बहुत ही अच्छे ग्रो होना स्टार्ट हो जाएंगे तो अब भी हम चलते हैं हमारे lemon plant के तरफ तो ये है हमारा lemon plant जो बस normal condition में है कुछ ऐसा extraordinary नहीं हुआ ये plant के उपर जैसे कि fruits बीच में इसके उपर fruits लगे थे लेकिन fruits भी जढ़ गए तो कुछ नए flowers भी नहीं आए और कुछ नए fruits भी नहीं लगे है तो बस normally अभी plant ग्रो हो रहा है कुछ pest इसके उपर भी लगे है मैं आपको दिखा देता हूँ ये देखिए यहाँ पे आप देख रहे है friends ये pest लगे हुए है तो pesticide का application मुझे इसके उपर करना पड़ेगा अगर नहीं किया तो बाद में ये plant ज्यादा damage हो सकता है तो हमें plant को damage होने से पहले बचाना है इसी लिए pesticide के application करना ज़रूरी हो जाता है तो ये हमारे lemon plant है जो अच्छी खासी growth कर रहे है लेकिन flowerings नहीं लग रहे है तो friends ये है अपनी Sunday update की वीडियो लेकिन आप मुझे suggest करिए कि paint सही है या नहीं तो मुझे भी थोड़ा idea आएगा कौन सा color मुझे select करना है ये pot के लिए तो आप please मुझे थोड़ी help करिए बाकी जो भी plants से related आपको कोई भी queries हो तो आप मुझे comment box में पूछ सकते अभी थोड़ा vacation में पढ़ा हूँ friends family को थोड़ा time देना पड़ता है अब जब छुट्टिया आती है तो family जित करती है के हमें बाहर ले जाओ तो plants के लिए time मुझे बहुती कम मिल जाता है फिर भी मैं adjust करके time निकाल रहा हूँ और आपके comments का भी answer दे रहा हूँ तो सभी चीजे में कर रहा हूँ पूरा दिन मेरे vacation का time भी अभी थोड़ा busy ही जा रहा है लेकिन फिर भी अगर आपको किसी भी टाइप का confusion हो तो आप मुझे comment box में पूछ सकते हैं मैं आपको reply दूँगा दिल देन के लिए thank you friends